ॐ नमः संभवाय च मयो भवाय च नमः शंकराय च मयस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च। ओम शांति शांति शांति। भारतवर्ष धर्म प्रधान देश रहा है। धर्म चेतना के बल पर भारत कभी जगत गुरु की गरिमा से गौरवान्वित रहा है। हमारे पूर्वजों ने जिस प्रकार के सांकेतिक स्वरूप को हमारे सामने प्रस्तुत किया है, उससे हमें सीख लेने की आवश्यकता है। गणेश चतुर्दशी के अवसर पर हम सबों को यह समझने की ज़रूरत है, शंकर भगवान के सामने यह प्रश्न खड़ा हुआ कि दुनिया को कौन जीत पाएगा, और जीत पाने के लिए सबसे पहली जो आवश्यकता है वह है बड़ा सिर रखने की आवश्यकता है। कहा सारी दुनिया को अगर जीतना चाहते हो तो तुम क्या करो? कहा अपने आप को जीतो। आप लोगों ने सुना भी होगा, हम बदलेंगे जग बदलेगा, हम सुधरेंगे जग सुधरेगा। गणेश भगवान की सवारी मूषा किस बात का परिचायक है? मूषा बहुत चंचल होता है। तारक किस और गणेश दोनों देवताओं के समीपस्थ शंकर भगवान ने दुनिया को जीतने का उपक्रम रखा। तारक तो मोर पर सवार होकर के धरती के भ्रमण को निकल पड़े, मगर गणेश भगवान बाहर की दौड़ करने के बजाय मूषा पर सवार हो गए और माता पार्वती और शंकर के साथ फेरे लगा लिए। उनका आशय यह था, तारक जब लौट के आए तो सोच रहे थे कि मैं तो चक्कर लगा लिया हूँ, दुनिया का विजेता मैं बन जाऊंगा। लेकिन शंकर भगवान ने देखा कि ये गणेश भगवान अपने मन पर नियंत्रण किया और माता पिता की परिक्रमा किया। माता पिता की परिक्रमा से क्या आशय था? हमारे यहाँ शतपथ ब्राह्मण का भी वचन है, मातृमान पितृमान आचार्यमान पुरुषो वेद। सबसे पहली माँ की पूजा, जो माता और पिता की पूजा नहीं करेगा वो दुनिया की पूजा करके भी वास्तव में जिस सफलता की, जिस बुनियाद की पूर्णता की ज़रूरत है, वह पूरा नहीं कर सकेगा। हम सबों की ज़िम्मेदारी है कि हम सबसे पहले अपने मस्तिष्क का विकास करें और बड़ा मन बनाएँ। हमारे यहाँ कहा भी गया, तन्मे मनः शिव संकल्प मस्तु। मतलब हमारा मन जब कल्याणकारी, मंगलकारी, हितकारी बन जाएगा तो अपने आप में हमारा जीवन सदन जिस सौभाग्य से सुवासित हो जाएगा, वह अद्भुत होता है। निश्चित रूप से हम सबों को अपने मस्तिष्क का विस्तार करना ही चाहिए और इसके माध्यम से हम सबों को छोटी आँखें गणेश भगवान के अंदर में दर्शाई गई है। छोटी आँखें आखिर किस बात का परिचायक है कि किसी विषय वस्तु को, किसी विधा को सूक्ष्मता के साथ, गंभीरता के साथ, विशारदता के साथ उसको अध्ययन करना और उसके अंदर में बहुत सारे राज और रहस्य भरे पड़े होते हैं, जो उसको पढ़ता है वो विशिष्ट कहलाता है, वो विशिष्ट जानकार हो जाता है और विशिष्ट जानकार के लिए सफलता सुलभ हो जाती है। हमारे यहाँ गणेश भगवान के प्रतिमा में बड़े कान को दर्शाया गया है। बड़े कान का मतलब क्या होता है? हमारे यहाँ पिता भी अपने पुत्र का नाम श्रवण कुमार रखता था। हम लोग भी कहते हैं right listening is biggest meditation. अब ठीक ठीक सुनना, ठीक ठीक श्रवण करना। न्यूटन ने सुना सेव गिरते हुए आखिर धरती पर क्यों आया और उसने गुरुत्वाकर्षण के नियम बता दिए। राइट ब्रदर्स ने देखा चिड़िया विहार कर सकती है और उसने अपनी दूरदर्शिता से हवाई जहाज देख लिया। जेम्स वाट ने देखा बाष्प केटली के मुन्ना को ऊपर ढकेल रहा था और रेलगाड़ी देख लिया। ये है सही सही सुनना, राइट लिसनिंग इसको कहते हैं। जीवन में चार चाँद लगाने के लिए, सफलता के शिखर पर जाने के लिए यह परमावश्यक है कि हम अपने कान को सतर्क और सावधान रखें, सुश्रवण से जोड़ें। और श्रवण के बाद गणेश भगवान की प्रतिमा में छोटे मुंह दर्शाए गए हैं। ये छोटा मुंह क्या कहता है? हम किसी बात को पचाने की पात्रता अपने अंदर में जमाए रखें। बात सुन करके अगर आप तुरंत का तुरंत खोल देते हैं तो आप हल्के हो जाते हैं। हो सकता है उस बात में गहराई भी ना हो और वो कहीं का कहीं उड़ जाए, अंधे का बेटा अंधा और महाभारत युद्ध हो जाता है। अगर यहाँ पर मुनि लोगों ने मौन रखा है, मुनि मौन, साइलेंस is golden there कहा गया है। ये मौन के माध्यम से जो रिसीविंग लेवल का प्रमोशन होता है, आप उतने बड़े रिसीवर कैचर, बाद में तो महर्षि कहलाते हैं वो लोग। गणेश भगवान के शूर को लंबे रूप में दर्शाया गया है। ये लंबे शूर का मतलब क्या है? लंबोदर का मतलब क्या है? मतलब यह है, मतलब यह है कि हम सबों को आगे जो समस्याएँ आने वाली है उसके लिए पहले से सतर्क और सावधान रहें। आप लोगों ने सुना होगा, सतर्कता गई और खतरा हुई। तो ये सावधान जीवन में रहने की आवश्यकता, जो व्यक्ति सावधान रहता है वो बड़ी बड़ी समस्याओं को सहज सुलझा लेता है। और बड़ा पेट का मतलब क्या है? बड़ा पेट का मतलब है हम बहुत सारी बातों को पचाने की क्षमता रखें। छोटा मुंह से मेरा मतलब तो ये था कि हम वाणी पर नियंत्रण रखें, वाणी कम से कम बोलें। आप सुने होंगे वाणी ऐसी बोलिए मन का आपा खोए, अपना मन शीतल करे औरों को सुख होए। हम लोग एक मंत्र पढ़ते रहे हैं, मधु मन में निष्क्रमणम मधु मन में परायणम वाचा वदामी मधुमद भूयासम मधुसंदृश, जिसका अर्थ होता है मीठा हो मेरा मिलन, मीठा हो मेरा बिछुरन, वाणी से बोलूं मधु, हो जाऊं मधुशम मधुर। तो ये जीवन में मधुरता को लाना, अपनाना, ये हमारे छोटे मुंह का परिचायक है और बड़े पेट का की बात को पचाने का अपने अंदर में क्षमता और योग्यता को रखना। गणेश भगवान के हाथ को चार हाथ दर्शाया गया है। ये चार हाथ क्या सिखाता है? चार हाथ ये सिखाता है एकजुटता को कि हम सब जब समूह लोग, समाज के लोग एकजुट रहेंगे तो हम ऊंचाई को, सफलता को, सौंदर्य को, विकास और वैभव को, परमेश्वर को, पूर्णता को प्राप्त होंगे। आज बहुत बड़ी आवश्यकता है संगठनात्मक एकजुटता की, और उसके वजह से जहां पर एकजुटता नहीं है वहां पर विघटन है, विध्वंस है, सर्वनाश है। इसलिए हमें गणेश भगवान के चार हाथों से हम सबों को एकजुट होने की प्रेरणा ग्रहण करनी चाहिए।
और टूटा हुआ दांत गणेश भगवान को दर्शाया गया है। इसका क्या आशय है? टूटा हुआ दांत से मतलब यह है कि हम सबों की ज़िम्मेदारी है कि बड़ी उपलब्धि के लिए छोटी चीज़ों का परित्याग कर देना, खुद को बलिदान कर देने की दशा में अपने जीवन को संवारना, त्याग और बलिदान हमारे जीवन में जिस प्रकार के उत्साह और उमंग को, जिस प्रकार के सौंदर्य और बहार को पैदा करते हैं, वो अलबेला है, मस्ताना है, दीवाना है, वो गजब का है। कहते हैं यह देश है अलबेलों का, मस्तानों का, दीवानों का। ये दीवानगी कब आती है? जब हमारे अंदर में दम निकले इस देश के खातिर, बस इतना अरमान है। सौ बार जन्म लेंगे, सौ बार फना होंगे, एहसान महापुरुषों के कभी ना अदा होंगे। तो ये महापुरुषों की जो प्रेरणा है, महान चेतना से जुड़ने के लिए, उसके लिए महान प्रण और प्रतिज्ञा हमारे अंदर में आने चाहिए। और चित्रों चित्रों को देख करके उसके अंदर में क्या दर्शाया गया है, क्या बताया गया है, उस चीज को हमें अपने जेहन में जड़ना चाहिए, ताकि हमारा यह जीवन जन्नत अर्थात स्वर्ग बन जाए, सुखधाम बन जाए, हम ज्योतिर्मय आत्मा बन जाए। जीवन सदन को सजाने के लिए गणेश भगवान की प्रतिमाओं की उन बिंदुओं की प्रेरणाओं को अपने जीवन में जोड़ने की जरूरत है, तभी हमारा लक्ष्य पूरा होगा। अन्यथा फिर तो जो होता है, पान पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़, ताते ये चक्की भली पीस खाए संसार। पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ पंडित भयान कोई, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सुपंडित होई। तो हम अपने जीवन को किस प्रकार के सजीला और सौंदर्य आदर्शों से अभिभूत करेंगे, उसके लिए हमें हर प्रतिमाओं से प्रेरणा ग्रहण करने की आवश्यकता है, तभी हमारा लक्ष्य पूरा होगा। आज दुनिया तीज मनाती है, तीज में भी हम क्या करते हैं, तीज में भी हम लोग कौन सा तेज रचते हैं, उसमें भी क्या बातें आती है, उसमें भी तपस्या और साधना की ही प्रेरणा है। संयम और किस प्रकार से हम सब उपासक बन पाएंगे। अपने पति के दीर्घायु पूर्णायु को लेकर के महिलाएं त्याग करती है, तप करती है, अच्छा वर मिले इसके लिए महिलाएं उपवास रखती है। उप का मतलब होता है ईश्वर, ईश्वर परमानंद है, उसमें बसने के रास्ते थोड़े कटीले हो सकते हैं, मगर इस कांटों के तार पर चढ़ करके जो व्यक्ति लक्ष्य में लगा रहता, डटा रहता, भिरा रहता, तुला रहता, पिला रहता, लीन तल्लीन मग्न निमग्न रहता, वो तपस्वी कहलाता है। और तपस्वी के लिए कोई चीज असंभव नहीं रह जाती है। परमात्मा करे हम गणेश भगवान की प्रतिमाओं से प्रेरणा प्राप्त करके अपने जीवन में दिव्य तेज, दिव्य दृष्टि, दिव्य श्रवण, दिव्य घ्राण, दिव्य रसना, दिव्य स्पर्श, दिव्य पथ पर हमारा जीवन अग्रसर हो। इन्हीं प्रार्थनाओं के साथ बहुत बहुत नमन। ओम नमस्ते।